कैसे हो दोस्तों? आप लोग जानते होंगे कि हमारे हिंदुस्तान में कई तरह की बीमारी आ चुकी है, कोरोना और उसके साथ साथ खुजली भी आ चुकी है। तो अब निकिता तोमर की मौत पर गली के खुजली वाले कुत्ते की तरह भौंकने वाले लोग, कुछ गोदी मीडिया अभी गुलनाज खातून की मौत पर खामोश हैं। आखिर क्यों? तो मैं बताऊंगा बिल्कुल शॉर्ट में, आप लोग इस वीडियो को देखिए क्योंकि आपको पता चलेगा और चलना चाहिए कि हमारे हिंदुस्तान में जिस देश में हम रहते हैं उस देश में क्या-क्या होने जा रहा है और क्या-क्या हो रहा है। तो दोस्तों आप लोगों को याद होगा निकिता तोमर नाम की लड़की से एक मुसलमान लड़का ज़बरदस्ती प्यार करता था और शादी करना चाहता था। वो लड़की मना करी तो उसने गोली मारकर हत्या कर दिया। तो अब कुछ गोदी मीडिया और कुछ भौंकने वाले लोग, मैं सबों को नहीं कह रहा हूँ, सबों के लिए जो आवाज़ उठाता है मैं उन्हें नहीं कह रहा हूँ, मैं सिर्फ उसे कह रहा हूँ जो एक लड़की के लिए जो धर्म देखकर, जात पात देख करके आवाज़ उठाता है और दूसरे धर्म के की लड़की पर जब हमला हो जाता है तो खामोश रहता है। मैं उसे कह रहा हूँ कि वो कुत्ते की तरह भौंक रहा था और ये कह रहा था कि देखो मुसलमान love jihad करता है, ये बहुत बड़ी साजिश है, प्लानिंग है, मुसलमान love jihad करता है, कट्टरवादी है, मार देता है। लेकिन अभी गुलनाज खातून के साथ क्या हुआ आप लोगों को पता है? अगर पता नहीं है तो मैं मैं बताता हूँ। गुलनाज खातून नाम की लड़की से हिंदू लड़का, भगवाधारी हिंदू, ज़बरदस्ती प्यार करना चाहता था और शादी करना चाहता था। देखिए अंधभक्तों का काम देखिए। लेकिन शायद ये गुलनाज खातून अंधभक्तों से शादी करके अंधकार में नहीं जाना चाहती थी, उसने मना कर दिया वो लड़की ने, तो गुलनाज खातून को जिंदा जला दिया। मैं क्यों कह रहा हूं कि अंधभक्तों के साथ शादी करके अंधकार में नहीं जाना चा, जाना चाह, चाहती थी वो लड़की, मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि मुझे पता है वेद क्या कहता है, हिंदू धर्म क्या कहता है, मुझे पता है। अरे अनभक्तों, अपने पंडित से जाकर के पूछ लेना और ये श्लोक सुन लो, अंधात्मा परविशांति असंभूति मुपास्ते। ये श्लोक बताता है कि अंधात्मा परविशांति असंभूति मुपास्ते, जो असंभूति की पूजा करता है, असंभूति और संभूति की पूजा करेंगे तो अंधकार में चले जाएंगे और अनभक्तों से शादी करेंगे तब भी अंधकार में जाएंगे। तो इसीलिए शायद वो लड़की मना कर दिया। अब मैं बताना चाहता हूं कि असंभूति और संभूति किसे कहते हैं ये भी मैं बता देता हूं, लेकिन हम अपने पंडितों से जाकर के ज़रूर पूछ लेना। संभूति और असंभूति कुदरती चीज़ और जो अपने हाथों से इंसान बनाता है, टेबल, लकड़ी, मूर्ति, कुदरती चीज़, चांद, सूरज, हवा, दरिया, पानी, ये सब।
तो शायद गुलनाज खातून को पता था कि अगर हम इन सबको पूजेंगे तो अंधकार में जाएंगे, इसलिए मना कर दिया। जब मना कर दिया तो ज़बरदस्ती शादी करने की क्या ज़रूरत है? ऐसे ही ज़बरदस्ती लोगों को अंधभक्त कहते हैं। मैं सभी हिंदू भाइयों को अंधभक्त नहीं बोल रहा हूँ, इस बात को ध्यान दीजिए। जो ज़बरदस्ती शादी करना चाहते हैं, कैसे रहना है, क्या करना है, कुछ भी पता नहीं है, उसे अंधभक्त कह कह रहा हूँ। और जो गुलनाज खातून को जिंदा जलाया मिट्टी का तेल डालकर, उसे अंधभक्त कह रहा हूँ। लेकिन उन गोदी मीडिया और उन सबों भौंकने वालों से मेरा ये सवाल है कि जब निकिता तोमर की मौत हुई थी, मुसलमान ने मारा था, मैं खुल्लम खुल्ला धर्म का नाम लेकर के बोल रहा हूँ, मुसलमान ने मारा था, उसको तो सज़ा मिल रही और मिलनी चाहिए, लेकिन तुमने love jihad का नाम दिया। अब भगवाधारी हिंदू आतंकी, हिंदू गुंडा, मैं सबों को नहीं बोल रहा हूँ, इस बात को भी ध्यान दीजिए। हिंदू भगवाधारी हिंदू ने गुलनाज खातून को मारा है, इस मौत पर तुम क्या नाम दोगे बताओ गोदी मीडिया? बहुत भौंकते हो। यहाँ पर अगर किसी मुसलमान ने किसी हिंदू को, हिंदू लड़की को अगर मार दिया होता तो ये हिंदुस्तान, पता नहीं ये मीडिया लोग क्या से क्या और पता नहीं क्या हो जाता है हमारे हिंदुस्तान में। लेकिन जब मुस्लिम लड़की के साथ अन्याय होता है, दलित लड़की के साथ अन्याय होता है, तो उसे इंसाफ दिलाने में देर क्यों? और गोदी मीडिया सुन लो, love jihad का नाम देते हो तो जो हिंदू लड़का मुस्लिम लड़की से लव करने की कोशिश करता है उसे क्या नाम दोगे, ये भी ज़रा बता देना।